बीजेपी इस बार बिना नेता और बिना गठबंधन के चुनाव में जाने की तैयारी कर रही है। बीजेपी क्या किसी मुख्यमंत्री का उम्मीदवार के सहारे क्यों नहीं उतर रही है? क्या उनको लगता है कि लोकसभा में जो मोदी ने जीत हासिल की, जो मोदी लहर थी, वो इन विधानसभा चुनाव में भी कैरी करेगी? इन्हीं तमाम सवालों पे हम आज बात करेंगे बीजेपी के कुछ नेताओं के साथ, जिसमें Chaudhary Virendra Singh हैं जो कांग्रेस से बीजेपी में आए हैं, Dharamvir Singh हैं भिवानी से एमपी, और Ratan Lal Kataria अम्बाला से एमपी हैं। उनका स्वागत करते हैं मंच के ऊपर। रतनलाल जी, आपसे पहले बात करते हैं क्योंकि आप बीजेपी में बहुत पुराने हैं। धर्मवीर जी तो पहले कभी कांग्रेस, कभी आईएनएलडी, चक्कर काट के फिर बीजेपी में आए हैं। रतनलाल जी, ये बताइए कि क्या बीजेपी मोदी के सहारे इस बार फिर विधानसभा चुनाव लड़ेगी? ना कोई चेहरा है आपके पास, ना कोई गठबंधन है, क्या सिर्फ हवा में ही आप बहना चाहते हैं क्या?
हमारे पास चेहरे भी हैं, हमारे पास नीतियां भी हैं, हमारे पास नेतृत्व भी है। आपने बात की है आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की, तो वो तो इस समय ना केवल भारत के बल्कि सारी दुनिया के जननायक माने जा रहे हैं।
नहीं, हरियाणा में कौन है आपके पास?
हरियाणा के अंदर हमारे पास बहुत से ऐसे समर्पित कार्यकर्ताओं की टोली है जो नेतृत्व देने में सक्षम हैं और नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व भी है हरियाणा प्रदेश के अंदर, और वो पूरा फैक्टर जो है लोकसभा के चुनाव की तरह विधानसभा के चुनाव में भी काम करे।
नहीं रतनलाल जी, बहुत सारे आपने बताया, कोई एक नाम बताइए ना। इतना कंफ्यूजन आपकी पार्टी के अंदर, हर आदमी अपने आप को मुख्यमंत्री पद का दावेदार बता रहा है, लड़ाई मची हुई है, चुनाव जीते नहीं, टिकटों का बंटवारा हुआ नहीं, हर आदमी क्लेम कर रहा है कि मैं मुख्यमंत्री पद का दावेदार हूं। आप भी कहीं ना कहीं सोचे हुए हैं।
देखिए, ऐसा है कि ये बात दो चार बार पार्टी के हाईएस्ट फोरम के ऊपर डिस्कस हुई है कि किसी नाम के ऊपर जो है चुनाव लड़ा जाए या सामूहिक नेतृत्व के ऊपर चुनाव लड़ा जाए। ये सारे के सारा फैसला जो है वो पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड ने करना है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर पार्लियामेंट्री बोर्ड किसी कार्यकर्ता के नाम लेकर आगे चुनाव में लाना चाहेगा तो वो कार्यकर्ता पार्टी को लीड करने में सक्षम हो।
मतलब सब कुछ हवा में है, सब कुछ हवा में है, सब कुछ लहर के सहारे है, जमीन पे कुछ नहीं है।
नहीं, हवा में नहीं, हवा में नहीं है, ग्राउंड पर है, हवा के अंदर नहीं है, ग्राउंड पर है। सब चीज़ों के ऊपर हर रोज़ स्ट्रेटजी बन रही है और वो हमारी कामयाब भी होती जा रही है।
जो हम दिन रात जो है उसके ऊपर मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं उस रणनीति के ऊपर, और उस रणनीति पर चलकर ही हरियाणा प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार पहली बार अपने दम पर बढ़ने जा रही है।
Dharamvir जी, आप पहले INLD में थे, फिर कांग्रेस में, अब बीजेपी में। क्या आपको लगता है, आपको लग रहा है कि लहर जो मोदी की लोकसभा चुनाव में थी, विधानसभा चुनाव में वो कैरी करेगी? आप उसी हवा के सहारे आप भी, आपको लगता है कि विधानसभा चुनाव में जीतेगी बीजेपी?
देखिए, ऐसा है, मैंने अपनी शुरुआत की थी चौधरी देवीलाल जी के साथ और 23 साल के बाद हम लगभग 6 महीने पहले भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। जहाँ तक विधानसभा का चुनाव है, इस बार का लोकसभा का चुनाव व्यवस्था परिवर्तन के लिए था और ये जो विधानसभा का चुनाव है ये भी व्यवस्था परिवर्तन के लिए है। पिछले बहुत सालों से आप देख रहे होंगे, जनतंत्र का मतलब होता है लोगों की सरकार, लोगों द्वारा चुनी गई सरकार, लोगों के प्रतिनिधि क्या फैसला करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से ये अधिकारियों की सरकार रही है।
तो क्या इस बार बीजेपी को नया एक्सपेरिमेंट करना चाहिए, कोई नॉन जाट फेस आगे लाना चाहिए उनको?
देखिए, ये तो सबसे पहले तो आप ये मान के चलिए कि चुनाव के बाद जो परिणाम आएंगे और जैसी पद्धति है कि MLAs की राय जानी जाती है, उसके बाद हाई कमांड अपना माइंड बनाती है और फिर जो प्रदेश के जैसे हालात होते हैं उसके अनुसार ही होता है। उसमें जाट भी कोई बात भी आ सकती है, नॉन जाट की भी आ सकती
नहीं, पर हरियाणा में हमेशा जाट वोट बैंक, जाट की बात की जाती है कि जाट वोट बैंक है, जाट सीएम होना चाहिए तभी ये होगा। तो आपको भी लगता है कि हरियाणा में बिना जाट के ये एक्सपेरिमेंट नहीं चल पाएगा लंबा?
है। असल में तो आप ये मान के चलिए कि पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी क्या है उस समय जब आप ये निर्णय ले रहे हो, राज्य के हालात क्या हैं, ये है सबसे बड़ी बात। जाति की दृष्टि से किसी को मुख्यमंत्री सोचना, ये मेरे ख्याल में किसी राजनीतिक दल की ये सोच नहीं होती, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी है चाहे किसी दूसरी पार्टी।
चुनाव का मुद्दा आपको क्या लगता है हरियाणा में क्या होगा? क्योंकि हुड्डा सरकार के 10 साल ये तो है ही, लेकिन क्या मुख्यमंत्री जाट, नॉन जाट, ये तमाम मुद्दे भी चुनाव में रहेंगे?
नहीं, ये तो देखो, वैसे तो जो भी राज्य, खासतौर पे हरियाणा, ये समझा जाता है कि यहाँ जातीय आधार पे लोग अपना वोट का इस्तेमाल करते हैं और कई प्रांत ऐसे हैं उसमें और भी कई तरह की बातें, क्षेत्रवाद की बात है। लेकिन हरियाणा का इस बार मेरा अपना ये आकलन है कि जो युवा वर्ग है वो इन चीज़ों से ऊपर उठ चुका है और उनके उसके मन में सिर्फ ये है कि जातीय आधार पे जो हमारा शोषण किया है राजनीतिक दलों ने और राजनीतिक नेताओं ने क्षेत्रीय आधार पे किया है, ये आगे नहीं चलेगा। इसलिए वो अपना एजेंडा, युवा का अपना एजेंडा है जो जिसको लेके वो आगे बढ़ेगा।
या आपने कहा कास्ट सिस्टम से ऊपर उठ चुका, जबकि हरियाणा में कास्ट के हिसाब से सब चीज़ें अभी भी देखी जाती हैं। क्या आपको बीजेपी ने जाट नेता होने के नाते शामिल किया है, आपको आमंत्रित किया है? ये एक वजह नहीं है क्या?
देखिए, मेरे को कोई आमंत्रित नहीं किया, मैं तो खुद उनको कहा था कि भाई मैं आपकी पार्टी में आना चाहता हूँ और मेरा अनुभव है, मेरा एक राजनीतिक मेरी लिगेसी है और मैं राजनीति को किसी इस आधार पे नहीं देखता। तो मैं अपनी सोच को लेके मैं भारतीय जनता पार्टी में आया हूँ और मैं ये मान के चलता हूँ कि अब ये राजनीति बंद होनी चाहिए जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, जात पात की राजनीति नहीं चलेगी।
तो आपका मकसद बीजेपी में आना सिर्फ बीजेपी की सरकार बनाना और हुड्डा की सरकार हटाना है या अपना भविष्य भी संवारना है?
देखिए, अगर बीजेपी की सरकार बनेगी तो अपना भविष्य भी को बनेगा इसमें तो।
पर आप वीरेंद्र जी, आपने कहा भविष्य मैं भी देखता हूँ, भविष्य देखते हैं पॉलिटिक्स में, इसीलिए समाज सेवा के लिए तो शायद नहीं है। तो आप क्या कार्यकर्ता बन के यहाँ आप भविष्य देखते हैं? क्योंकि इतने साल का लंबा कैरियर है, आप लोकसभा के एमपी भी रहे, राज्यसभा में भी रहे, सरकार में मंत्री भी रहे स्टेट में, तो आप वहाँ मंत्री बनने के लिए, एमएलए बनने के लिए तो नहीं जा रहे हैं, मुख्यमंत्री की कुर्सी पे आपका निशाना होगा।
नहीं, एक बात आप मानिए कि इस उम्र में मैं कोई कार्यकर्ता तो 20-22 साल का हूँ तो ठीक है, अब तो ये नहीं हो सकता कि दरियां भी मैं बिछाऊं, कुर्सियां भी मैं लगाऊं।
नहीं तो मंत्री भी बनना नहीं चाहते हो स्टेट में आप।
नहीं, मंत्री क्या आप, मैं जो मेरी सोच है उसको भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से अगर मैं लोगों तक पहुंचा सकूं और एक स्थायित्व दे सकूं भारतीय जनता पार्टी को एक राजनीतिक दल के रूप में, तो मैं ये समझता हूं कि मेरा सबसे बड़ा उद्देश्य ये है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस जिन बातों के लेके खड़ी थी और जिन जिन चीज़ों के लिए उसको जाना जाता था, आज वो सब कुछ हटके सिर्फ एक व्यक्ति विशेष की पार्टी बन के रह गई।
नहीं, आप कह रहे हैं मैं स्थायित्व दे सकूँ, मैं लोगों तक ये पहुंचा सकूँ, आप तभी पहुंचा सकते हैं जब मुख्यमंत्री बनेंगे, कुछ काम तभी कर पाएंगे ना।
मुख्यमंत्री, आप मेरे से ये तवक्को करो कि मैं ये कहूँ कि हाँ मैं मुख्यमंत्री बनने के लिए आया हूँ, ऐसा तो मैं बोलूँगा नहीं।
पर इच्छा तो होगी आपकी,
नहीं, इच्छा किसकी नहीं होती, इच्छा इनकी मेरे से भी प्रबल है। वो
नहीं इनसे ज़्यादा तो आपकी होगी ना चौधरी साहब, क्योंकि आप दावेदार रहे हैं पहले।
नहीं, राजनीति में अगर इच्छा नहीं है तो आदमी को अपने घर बैठ जाना चाहिए। इच्छा आगे बढ़ने की किसको इच्छा नहीं होती।
तो आपको लगता है बीजेपी बनाएगी आपको मुख्यमंत्री?
मेरे को बनाए ना बनाए ये तो पार्टी का फैसला है, लेकिन इच्छा मार के आप कभी काम नहीं कर सकते। वो जो भी इनिशिएटिव है, जो आपके अंदर एक फुर्ती है, वो तो किसी ना किसी लक्ष्य को सामने रख के। और इसीलिए मैंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को पहली बार एक ऐसा मौका मिला है कि वो हरियाणा की राजनीति में एक प्रमुख राजनीतिक दल के रूप में अपने आप को स्थायित्व दे सके, एक वो ऐसी पॉलिटिकल पार्टी बने जिसकी रिकॉग्निशन मेन पॉलिटिकल पार्टी के रूप में।
पुण्य प्रसून वाजपेयी एक सवाल पूछना चाहता हूँ।
वीरेंद्र सिंह जी, अगर आप लोग जीत गए तो वजह मोदी लहर, और अगर नहीं जीत पाए तो वजह वीरेंद्र सिंह या मोदी।
देखिए, मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी की जो कामयाबी है लोकसभा के इलेक्शन में, उससे वो एक भारतीय जनता पार्टी के नहीं बल्कि राष्ट्रीय स्तर के एक बहुत बड़े राजनीतिक की हैसियत से उनका उदय हुआ है। और इसको 2 महीने 3 महीने में ये कहना कि लहर रहेगी नहीं है, ख़त्म हो गई या है, मैं ये नहीं मानता। जिस तरीके से देश के मतदाताओं ने अपना विश्वास उनमें प्रकट किया है, वो वही विश्वास हरियाणा की जनता भी मोदी जी की लीडरशिप में विश्वास प्रकट करेगी। और जहाँ तक आपने कहा कि परिणाम अच्छे आएंगे, परिणाम अच्छे आएंगे तो सबको उसका क्रेडिट है, और कैप्टन को तो ज़्यादा क्रेडिट होता है, चाहे वो स्कोर कितना ही करे, लेकिन जीत जब होएगी तो बोलते हैं कैप्टन। और बाकी फील्ड में तो और भी प्लेयर हैं, हर आदमी अपनी भूमिका।
नहीं, दूसरा एक हिस्सा भी था कि हारे तो किसको ब्लेम,
मैं इसीलिए कह रहा हूँ ना कि हार का ब्लेम तब होता है जब हार हो जाए, तो इसलिए निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को ऐसा मंथन नहीं करना पड़ेगा कि हार का जिम्मेवार कौन हो।
एक सवाल सामने से है।
हाँ, सिंघल साहब, मेरा नाम रामनारायण यादव है और मैं चंडीगढ़ में 76 से, और तीनों नेताओं से मेरा काफ़ी अच्छा संपर्क रहा है काफ़ी दिनों तक।
आप किनसे पूछना चाहते हैं सवाल?
मैं कटारिया साहब से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि जब आधी टर्म के लिए कुलदीप बिश्नोई जी का नाम चीफ मिनिस्टर के लिए घोषित हो गया था, तो अब पार्टी को नाम घोषित करने में क्या दिक्कत है?
मेरी कई बार कुलदीप जी से भी बातचीत होती रही है, इतना हम गठबंधन के बीच में रहे हैं, तो मैंने बार बार उनसे ये आग्रह किया है कि किसी भी कीमत पर दोनों दलों का जो आपसी विश्वास है इसके ऊपर शंका पैदा नहीं होनी चाहिए। लेकिन जब हमें लगने लगा, हमारे को फीडबैक मिलने लगा कि कुछ गड़बड़ हो रही है, और हमने उनको बार बार संचेत भी किया उन सब बातों के बारे में, और वो बातें फिर बाद में लोकसभा के चुनाव में भी निकल कर आई कि किसी लोकसभा क्षेत्र के अंदर वो प्रचार करने के लिए नहीं गए, तो उससे बातें जो है आगे और बढ़ती चली गई। बार बार हमने उनसे ये आग्रह किया कि आइए आप और मिलकर काम करते हैं। जब हमें लगा कि उनके साथ काम करना बहुत मुश्किल हो गया है, और फिर आखिर में आके कुलदीप जी ने, उनके मन में चली रही थी वो बात, उन्होंने आके गठबंधन को तोड़ दिया।
पिछले लगातार जब से ये सरकार बनी है तो राष्ट्रीय स्तर पर प्रधानमंत्री कार्यालय में भी उसी तरह के सेंट्रलाइजेशन की खबरें आ रही हैं। और मैं आपसे एक ऑनेस्ट आंसर और एक ऑनेस्ट टिप्पणी चाहूँगा इस पर।
देखिए, मैंने जो बात कही उसको मैं अब भी रिपीट करता हूँ कि 65 साल की आज़ादी के बाद जो देश में प्रजातंत्र प्रणाली, संसदीय प्रजातंत्र प्रणाली स्थापित हुई है, उसमें डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर एक सबसे बड़ा नुक्ता है किसी भी प्रजातंत्र को मजबूत करने का और उसको लोगों की पसंद बनाने का। और सिर्फ हरियाणा की बात नहीं, मैं और राज्यों की भी बात करता हूं, तो मैं यही कहता हूं कि अगर मुख्यमंत्री का कार्यालय चपड़ासी की बदली भी वहां से हो, राज्य के कर्मचारी का जो सबसे छोटा कर्मचारी है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इस ऑफिस को गलत इस्तेमाल किया गया है और डिसेंट्रलाइजेशन के बजाय सत्ता का केंद्रीयकरण किया गया है। और उसी वजह से आज कांग्रेस पार्टी से ज़्यादा अगर क्रिटिसिज्म किसी कांग्रेस पार्टी के नेता का है तो वो है जो हरियाणा में मुख्यमंत्री है।